नमस्कार दोस्तों, मैं राकेश और आप देख रहे हैं BIG NEWS WITH ME। दोस्तों, विराट कोहली और अनुष्का शर्मा निसंदेह रूप से देश के पावरफुल कपल हैं। एक ओर जहां विराट क्रिकेट के क्षेत्र में अपने विरोधी गेंदबाजों को धूल चटा रहे हैं, वहीं अनुष्का फिल्मों में अपने अच्छे प्रदर्शन से देश को आगे ले जा रही है। कहने की आवश्यकता नहीं है कि विराट कोहली और अनुष्का शर्मा की शादी से उनके फैंस काफ़ी खुश हैं। आपको बता दें कि दोनों 11 दिसंबर को इटली में बड़े ही शांतिप्रिय और मीडिया से दूर होकर यह शादी की। यह कहने की बात अब नहीं है कि उनकी शादी करोड़ों में हुई है, यह सबको पता है। यह त-, यहाँ तक माना जा रहा है कि विराट और अनुष्का की शादी में जितना खर्च हुआ है शायद ही किसी सेलिब्रिटी की शादी में हुआ होगा। वेडिंग कार्ड से लेकर अनुष्का की एक रिंग तक करोड़ों में बने हैं। तो आइए जानते हैं कि विरुष्का ब्रांड से पहले उनकी पर्सनल नेट वर्थ कितनी है। भारत के कप्तान विराट कोहली एक क्रिकेट लीजेंड बन चुके हैं। एक क्रिकेटर के रूप में अपना कद बढ़ाने के लिए वे जिस तरह शतक बना रहे हैं, उसी तरह उनका बैंक बैलेंस भी बढ़ रहा है। रिपोर्ट के अनुसार विराट बीसीसीआई की ए श्रेणी के खिलाड़ी हैं। साधारण शब्दों में कहें तो जिन अंतर्राष्ट्रीय मैचों में वे भारत का प्रतिनिधित्व करते हैं वहां उन्हें सबसे अधिक पैसे मिलते हैं। इसके अलावा वे आईपीएल के सबसे महंगे खिलाड़ी हैं, जिन्हें दो महीनों के सत्र के लिए 14 करोड़ रुपए मिलते हैं। विराट कोहली के फैंस पूरे हिंदुस्तान में हैं, खासकर युवा वर्ग विराट को बहुत ही पसंद करते हैं। उनकी पॉपुलैरिटी के चलते हुए कई प्रसिद्ध ब्रांड्स जैसे प्यूमा, एमआरएफ और मान्यवर के ब्रांड एम्बेसडर भी हैं। तो वहीं विराट फोर्ब्स की सबसे अमीर स्पोर्ट्स पर्सन्स की सूची में इस साल उच्चतम ब्रांड के साथ सातवें स्थान पर थे। यहां तक कि फुटबॉल खिलाड़ी लियोनेल मेसी भी इस सूची में नौवें स्थान पर थे। 42 करोड़ की संपत्ति के साथ ही उन्होंने 18 करोड़ रुपए निवेश में डाले हुए हैं एवं उनके पास 6 लग्जरी कारें हैं जिनकी कीमत 18 करोड़ रुपए हैं। इस तरह विराट की कुल संपत्ति 390 करोड़ रुपए है। अनुष्का ने वर्ष 2008 में रब ने बना दी जोड़ी फिल्म से बॉलीवुड में प्रवेश किया। इस फिल्म में उनके हीरो शाहरुख खान थे। उनकी प्रतिभा से प्रभावित होकर यशराज फिल्म ने उनके साथ 3 फिल्मों की डील साइन की। उसके बाद बैंड बाजा बारात आई। उसके बाद उनका कैरियर ऊंचाइयों को छूता गया। वर्ष 2014 में अनुष्का ने एक और उपलब्धि हासिल की और अपने भाई कनेर्स शर्मा के साथ मिलकर एक क्लीन स्लैम फिल्म्स नामक प्रोडक्शन हाउस खोला। उनका पहला प्रोडक्शन एन एच टेन जो कि स्लीपर हिट रही। उसके बाद उन्होंने फिल्लौरी का प्रोडक्शन किया और उसमें अभिनय भी किया। अभी उनके तीसरे प्रोडक्शन पर ही पर काम चल रहा है। दोस्तों, जहां तक अनुष्का एक फिल्म में काम करने के 5 करोड़ रुपए लेती है और एक विज्ञापन में काम करने के लिए 4 करोड़ रुपए लेती है। 36 करोड़ के निजी निवेश है और 4 लग्जरी कार जिनकी कीमत 5 करोड़ रुपए हैं। इन सभी को मिलाकर उनकी कुल संपत्ति 220 करोड़ रुपए हैं। अगले 3 सालों में उनकी कुल संपत्ति में 30% की वृद्धि होगी तथा साथ ही साथ उनकी वार्षिक आय में 18% की वृद्धि होगी। तो दोस्तों, हमें उम्मीद है कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, कोई भी सवाल या सुझाव हो तो कमेंट करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। तब तक के लिए बने रहे हमारे साथ। धन्यवाद।